Hello friends, welcome to Ars Study Point channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर कल टोक्यो से एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई थी। भारत के निषाद कुमार ने इतिहास रचते हुए ऊंची कूद में टोक्यो पैरालंपिक में भारत को दूसरा सिल्वर मेडल दिलाया। उन्होंने सिल्वर मेडल जीत करके हम सभी देशवासियों को गौरवान्वित किया है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको निषाद कुमार जी के बारे में पूरे विस्तार से बताएंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके आने वाले सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप सभी हमारे साथ शुरू से लेकर के अंत तक जुड़े रहे ताकि आपका कोई भी पॉइंट मिस ना हो पाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना कोई देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि निषाद कुमार हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले के बदायूं गांव के रहने वाले हैं। उनका जन्म 3 अक्टूबर 1999 को हुआ था। निषाद ने अपने जीवन में काफ़ी कठिनाइयों का सामना किया है। फ्रेंड्स, शीर्ष पर पहुंचने के लिए उन्होंने अविश्वसनीय रूप से कड़ी मेहनत की है। निषाद ने अपनी उच्च शिक्षा लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी से शारीरिक शिक्षा में प्राप्त की है। साथ ही फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि निषाद के पिताजी का नाम रक्षपाल सिंह है और वे एक किसान हैं, जबकि उनकी माता का नाम है पुष्पा देवी और वो एक हाउसवाइफ हैं। निषाद जब 8 साल के थे तब चारा काटते समय मशीन में उनका हाथ कट गया था और छोटे से कस्बे के सरकारी स्कूल से 12वीं कक्षा की पढ़ाई के दौरान ही उन्होंने लक्ष्य बना लिया था कि वह खेलों में भविष्य बनाएंगे। उसके लिए उन्होंने ऊंची कूद में कड़ी मेहनत की और फिर ऊंची कूद में उन्होंने सामान्य वर्ग में ही प्रदेश में प्रथम स्थान हासिल किया था। साथ ही फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि निषाद कुमार ने अपने करियर की शुरुआत साल 2017 में पैरा एथलेटिक्स से ही की थी और उसके बाद से उन्होंने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। फ्रेंड्स, विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रां प्री के लिए 12वें फैजा अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप जो कि 2019 में आयोजित हुआ था, उसमें उन्होंने स्वर्ण पदक हासिल किया था और उसमें उन्होंने व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ स्कोर 2.06 मीटर की छलांग लगाकर बनाया था और इस छलांग के बाद वे टोक्यो पैरालंपिक के लिए भारतीय दल में शामिल हो गए थे। लेकिन इस साल फरवरी में निषाद कुमार कोरोना पॉजिटिव भी हो गए थे, लेकिन कोरोना का मात देकर सत्यनारायण जी के मार्गदर्शन में जमकर प्रैक्टिस शुरू कर दी और अब परिणाम सबके सामने है। फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही खुशी की बात है कि एक किसान का बेटा होते हुए भी उन्होंने इतनी कड़ी मेहनत करके हमारे लिए रजत पदक हासिल किया है। और फ्रेंड्स, टोक्यो पैरालंपिक में भी उनका शानदार प्रदर्शन रहा। हिमाचल प्रदेश के इस युवा खिलाड़ी ने टोक्यो पैरालंपिक में रजत पदक जीतकर हम सभी देशवासियों को गौरवान्वित किया है। फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि ये भारत का टोक्यो पैरालंपिक में दूसरा रजत पदक है। इसके पहले भवीना पटेल ने हमारे लिए रजत पदक जीता था और दूसरा रजत पदक हमारे लिए निषाद कुमार लेकर आए हैं। Thank you दोस्तों, आज का हमारा वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने आपको निषाद कुमार जी के बारे में पूरे विस्तार से बताया है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और फ्रेंड्स, अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तथा आई बटन दोनों पर दिया गया है, आप जरूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप पढ़ते रहिए, खेलते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।